उत्तर पिदेश के बांदा में एक अनियंती ट्रेक पुल से नीचे गिर गया जिसके चलते ट्रेक की चपेट में आने से पांस लोग गनभीर रूप से घायल हो गए हैं और वे एक बच्चे की मौत हो गई है फिलहाल घटना के बाद इस्थानी पुलिस के दौरा मौके पर प पत के बेबरू तहसील अंतरगत ओगासी पुल का है जहां पर एक ट्रेक पुल से अनियंतरित होकर नीचे गिर गया वही पास में ही पानी भर रहे ग्रामीर उस ट्रेक की चपेट में आ गया है जिससे छे लोग गनभीर रूप से घायल हुए थे जिसमें एक की मौत हो चु के साथ घटना इस्थल पर पहुचे और वहां का मौका मौइना किया फिलहाल इस्थाई पुलिस के दौरा और ग्रामीरों की मदद से रेस्क्यू ऑपरेशन करते हुए ट्रेक के नीचे दबे सभी ग्रामीरों को सुरच्छित निकाल लिया वही घटना के दौरान एक बच् समस्या होती है हुआ यह था कि सामने से एक ट्रेक आने की वज़े से इस ट्रेक ने थोड़ा सा साइड में कर लिया था तब ही रोड में गढधा होने की वज़े से यह ट्रेक अनियंतरी थोकर पलड़ गया था जिसकी वज़े से ही पूरी घटना होई है फिलहाल पुलिस के द्वारा सुरच्छा व्यवस्था करते हुए rescue operation चलाया जा रहा है और वहीं traffic व्यवस्था को पूरी तरह से खोल दिया गया है कानून व्यवस्था की कोई भी समस्या नहीं है पूरे इंतिजाम किये गए है अध्य या जाओ यार गुलाग ऑच गुलाग अचाए गुलाग जी का घ्टन हुई है तो किते लोग दबे होंगे दो बच्चे दबे हुए हैं अच्छा किसी की मौत तो नहीं हुई हो सकती है भी कंफर नहीं है कि अवगासी में किस जगे घड़न हुई है खास अवगासी कुल के पास तो आसताला हुए हैं आप अश्पाल किते लोग आ गए हैं अश्पाल किते लोग आ गए हैं तो किसी की हालत ज्यादा खराब है क्या अच्छा कैसे चोट लगी है ट्रेक पलटा है क्या कहां किस जग है किते जने गायल हुए है पांच लोग दबे हैं कुल को निका रहे हैं तर में अगासी पूल के पास एक ट्रक जो है वो पलट गया पलटने का कारण यह था कि वो शड़क जो है वो पड़ी पतली है और सामने सब्सक्राइब का रहा था उसको बचाने के चक्कर में यह इसने साइड में काटा और बगल में वहां गढ़्धा था इसके वज़े से यह इसका संतुलन गरबड हो गया और यह वहीं पलट गया वहां नल से पानी ले रहे थे कुछ लोग जो इसमें गंभीर रूप से गया लोग है उसमें से एक बच्चा जो है वो लगबग ढ़ाई से तीन साल की उम्र है जिसके मृत्ति हो गई बाकी पांच लोग और हैं जिनका उपचार जिला स्पताल में कराया जा रहा है वहां उ झाल